जै मात अदी, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है चेहरे के उपर दाग धब्बे बहुत ज़्यादा हो गए हैं जो हमारे फेस का ये वाला एरिया होता है कुछ लोगों को आपने देखा होगा पूरा फेस एक दम क्लीन होता है लेकिन जो ये एरिया होता है दोनों साइड में इतने एरिया में कुछ लोगों के बहुत अजीब टाइप के भूरे भूरे या काले रंके या लाल रंके चकत्ते पड़े होते हैं यानि कि चाय के धब्बे जैसे हो जाते हैं जो की दूर से ही दिखते हैं और देखने में काफी भद्दे लगते हैं पूरी तरीके से फेस को खराब कर देते हैं फेस की रोनक को ही खतम कर देते हैं तो इनसे हम कैसे निजात पाएं अब कुछ लोगों को लगता है कि ये जहाईयां हैं जबकि यह जाया नहीं होती है, यह आपकी आन्यमीद दिंचर्या और फेज की अन्देखी करने के कारण हो जाते हैं। या कभी-कभी आपके खान-पान का भी आन्यमीद होना या सही नहीं होना भी इनका कारण बनता है, लेकिन अब हम करें क्या जैसे भी हुआ अंदेखी से हुआ लापरवाही से जैसे भी हुआ प्रोब्लम तो इसकीन के उपर हो गई लेकिन अब हम इसको दूर कैसे करें तो उसके लिए यहाँ पर आपको बहुत ही बहतरी चीज बता रही हूँ बहुत छोटी सी वीडियो है प्लीज पूरी सुनिएगा ध्यान से सुनिएगा और अगर पहली बार वीडियो को देख रहे हैं मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा सब्सक्राइब करना एक्दम फ्री है और वीडियो काम की लगे तो अपने जानने वालों में अपने परचित लोगों में भी सेयर कीजे ताकि हर किसी को बिना खर्चे के फायदा मिल सके तो जिन लोगों के फेस के उपर ये प्रोबलम है कि इतना एरिया उनके फेस का एकदम खराब हो गया है दाग धब्बे हो गये हैं या किसी किसी के नाग और मत्थे के उपर भी ऐसी दिक्कत हो जाती लेकिन ज़्यादा तर यही एरिया कराब होता है कुल मिलाकर आपके फेस पर जहां कहीं भी दाग धब्बे हैं जो बताने वाली हो इस से एकदम खतम हो जाएंगे आपको नियमित साम सुबह अपने फेस को कच्चे दूद में रुई डाल करके साफ करना है एक चमच कच्चा दूद लीजिए उसमें रुई का फाहा भी होई है अच्छी तरीके से अपने फेस को 2-3 मिनट इसी रुई का फाहा से मसाज दीजिए इससे आपकी स्किन को एक बहतरीन पोसन मिलेगा जो अंदर तक जमी हुई गंदगी है उसको खीच कर कच्चा दूद बाहर करतेगा अगली चीज फेस पर आपको बिल्कुल साबुन नहीं लगाना फेस धोने के लिए आपको कोई सॉफ्ट फेस वास या बेसन का यूज करना है आप मुलतानी मिट्टी से भी अपने चेहरे को साफ कर सकते हैं कैसे करना है मेरी प्लेलिस्ट घरेलू फेस पैक में आप देख लीजेगा आपको मिल जाएंगे वीडियो अब मैं आपको बताओं कि आपको फेस पैक कौन सा लगाना है नियमित मैंने पहले ही बोला है नियमित आपको साम सुबह अपने फेस की क्लिंजिंग यानि सफाई जरूर करनी है उसके साथ ही अब जो बताने वाली हुए ये फेस पैक आपको लगाना है आपको लेना होगा एक चम्मच चावल का आटा जी हाँ आप घर में भी चावल पीछ करके मिक्सी में चावल का आटा तयार कर सकते हैं अगर आप रेडी मिटली आएंगे ज़दा अच्छर है गब बहुत बारीक हो जाता है इसके अंदर एक बहुत ही बहतरीन पावर होती है जिससे आपके फेस की जाहिया डार्क सर्कल और दाखधब्बे एक दम खतम हो जाते हैं। यह फेस पैक वो लोग भी लगा सकते हैं जिनके पूरे फेस में जाईया है या नाक माते और ठुड़ी के उपर जाईया है या जिनके आखों के आसपास डार्क सरकल हो गए आप जब इस तरीके से किसी को देखते हैं आखों के आसपास बहुत ही काले-काले या भूरे-भूर गुलाब जल चमच आपको वही इस्तेमाल करना है जिससे आप खाना खाते हैं अच्छी तरीके से सारी चीजों को मिक्स कीजिए अगर आपको यह पेश्ट अभी गाढ़ा लग रहा है तो जरूरत के हिसाब से इसमें आप गुलाब जल और मिक्स कर सकते हैं अब आपको कच 3-4 मिनट तक मसाज कीजिए जब आप 3-4 मिनट इसको लगा कर मसाज करेंगे 3-4 मिनट में यह पूरा मिटेरियल इसकिन सोख लेगी यानि कि आपको इसकिन के उपर सुखा-सुखा महसूस होना सुरू हो जाएगा अब जो बचा हुआ आपका पेश्ट है इसकी एक मोटी ल की चीज नहीं है जो की हानिका रख हो अगर आपकी इसकिन बहुत ज़्यादा दागधबों के साथ साथ में ड्राइ हो गई है रूखी सूखी हो गई तो आप इसी पेश्ट के अंदर आधा चमस सहद भी मिला सकते हैं अब आखों के आसपास भी अगर डार सरकल है इसको जार दीजिए और चेहरे और गरदन को दो के साफ कर लिजिए आप चाहें तो नहां भी सकते हैं और उसके बाद अपने इसकिन के ओपर नारियल तेल लगाना बिलकुल मत भूलिए हलके हातों से नारियल तेल से एक से दो मिनट मसाज कीजिए और छोड़ दीजिए प्रती अगर आप इसको इसको इस्तेमाल कीजिए एक महीने के अंदर आपका चेहरा चमक जाएगा तो अगर जानकारी काम की लगे वीडियो अच्छी लगे तो प्लीट ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाईए नमस्कार नल्यवाद